नमस्कार दोस्तों, आप लोगों को याद होगा रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट द्वारा एक लैंडमार्क जजमेंट दिया गया, जहां पर article 370 के एब्रोगेशन को अपहेल्ड किया गया। जब सुप्रीम कोर्ट ने यह किया तो दूसरी तरफ China को मिर्ची लग गई और China ने स्टेटमेंट दिया है कि जो जम्मू कश्मीर के अंदर China India बॉर्डर है उसका वेस्टर्न पोर्शन यानी कि लद्दाख वाला रीजन China का है। इस पे क्लेम किया है रिसेंटली China ने। China ने ऐसा क्यों किया? article 370 था क्या और article 370 में China के क्या इंटरेस्ट है, उन सारी चीजों को मैं शुभेंद्र चौहान इस सेशन के अंदर डिस्कस करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको यहाँ मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक सवाल आप लोगों से पूछना चाहूंगा कि रिसेंटली कौन से इंस्टीट्यूशन ने भारत के फिस्कल स्पेस में कॉशन जताया है कि बहुत बड़ी रिस्क आने वाले समय में देखने को मिल सकती है। कहूं तो इस इंस्टीट्यूशन द्वारा यह कहा गया है कि भारत का लोन उसकी जीडीपी के बराबर होने वाला है। आपके ऑप्शन है World Bank, IMF, World Economic Forum या एडीबी। सही जवाब आपको नीचे देना है कमेंट के अंदर, जो सही जवाब होगा उसके ऊपर मैं हार्ड विन कर दूंगा। ठीक है, चलिए दोस्तों अब समझने का प्रयास करते हैं article 370 एक्चुअल में था क्या। देखो article 370 आपको याद होगा तो जब भारत आजाद हुआ था तो भारत की आजादी के जस्ट बाद भारत और पाकिस्तान के बीच में पार्टीशन हुआ और दोनों के बीच में कई सारी जमीनों को लेकर लड़ाई होना शुरू हुई थी। सबसे इंपॉर्टेंट रीजन था जम्मू कश्मीर, और जम्मू कश्मीर को भारत में मिलाने के लिए बहुत कश्मकश लगी थी। ऐसी कंडीशन में जम्मू कश्मीर को एक स्पेशल स्टेटस भारत के द्वारा दिया गया था article 370 के रूप में, जहां पर part 21 of the Indian constitution के अंदर एक टेम्पररी ट्रांजिशनल स्पेशल प्रोविजन दिया गया था, जिसके अंदर जम्मू कश्मीर के अंदर नॉर्मल भारत के कानून नहीं लगेंगे। जम्मू कश्मीर अपनी खुद की अलग कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली बनाएगा, अपना अलग संविधान बनाएगा, उसके अलग कानून होंगे जमीन को लेके, फंडामेंटल राइट को लेके, नागरिकता को लेके। जम्मू कश्मीर के अंदर जो दूसरे भारत के भाग के अंदर रहने वाले लोग हैं वो जमीन भी नहीं खरीद सकते। इस तरीके का स्पेशल स्टेटस जम्मू कश्मीर को दिया गया था। मतलब कुल मिला के देखें तो जम्मू कश्मीर की सरकार ही वहां के सब कुछ एडमिनिस्ट्रेशन, लैंड वगैरह डिसाइड करती थी, बस भारत के पास में डिफेंस, फॉरेन अफेयर जैसी चीजें थी। यानी कि कहीं ना कहीं इफेक्टिवली जम्मू कश्मीर भारत की सुजैनिटी के अंदर हो गया था।
जम्मू कश्मीर भारत का भाग तो था, बट उसके बावजूद भी पूरी तरीके से इंटीग्रेट नहीं हो पाया था, जिसके कारण से जम्मू कश्मीर में डेवलपमेंट वगैरह के कई सारे इश्यूज जो है वो आ रहे थे। उसके साथ में जम्मू कश्मीर एक ऐसा रीजन है जहां पर काफी ज्यादा इनसिक्योरिटी देखने को मिलती है, क्योंकि पाकिस्तान इधर है, China इधर है, जिसके कारण से काफी कॉन्फ्लिक्ट यहां पर देखने को मिल रहे थे। ऐसी कंडीशन में भारत को चाहिए था कि जम्मू कश्मीर के ऊपर एक स्ट्रांग होल्ड हो, पर स्ट्रांग होल्ड कैसे हो? Article 370 है, तो फिर इसको इनइफेक्टिव करना पड़ेगा। और मैंने बताया कि टेम्पररी प्रोविजन था तो इसको हटाया जा सकता है। कॉन्स्टिट्यूशन को इसके अंदर हटा, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इसको हटाने के लिए कहा गया था कि जम्मू कश्मीर की कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली Article 370 को हटा सकती है। पर कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के बाद जम्मू कश्मीर की कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली तो डिसॉल्व हो गई थी, जिसके बाद लगभग Article 370 परमानेंट हो गया था। पर आपको पता है भारत के अंदर दो बड़े खिलाड़ी हैं जो बीजेपी के अंदर बैठे हुए हैं। बीजेपी ने क्या किया था कि जम्मू कश्मीर के अंदर बहुमत किसी की नहीं आई थी पिछले चुनाव में, तो जम्मू कश्मीर ने पीडीपी के साथ में, बीजेपी ने जम्मू कश्मीर के अंदर पीडीपी के साथ में मिलके कोलिजन बनाया था, एक कोलिजन की सरकार बनी थी। थोड़े समय सरकार चली और जानबूझ के बीजेपी ने क्या किया, बीच में सपोर्ट हटा दिया, जिसके बाद जम्मू कश्मीर में सरकार गिर गई। सरकार गिरी तो गवर्नर का रूल लगा और गवर्नर के रूल के बाद प्रेसिडेंट का रूल लगा। अब कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली को इंटरप्रेट किया गया कि क्योंकि अभी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली नहीं है तो फिर कौन हटा सकता है? लेजिस्लेटिव असेंबली जम्मू कश्मीर की। पर क्योंकि अभी वो समय है जब सरकार गिर चुकी है, यानी कि लेजिस्लेटिव असेंबली डिसॉल्व हो चुकी है, तो ऐसी कंडीशन में पार्लियामेंट और प्रेसिडेंट मिलके कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली का काम करेंगे और ये मिलके Article 370 को हटा सकते हैं। जिसके बाद Article 370 को हटाया गया, जम्मू कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को हटाया गया प्रेसिडेंट के द्वारा और पार्लियामेंट के अंदर एक रेजोल्यूशन को पास करके, जो कि 5 और 6 अगस्त 2019 को पास हुआ था। जिसके बाद जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस हटा। अभी भी अगर इसको राज्य का दर्जा देते तो सीधी सी बात है जम्मू कश्मीर में बहुत बड़ा डेवलपमेंट हुआ था, एक बहुत बड़ा चेंज था, जिसके कारण से कई सारे लोग इसके खिलाफ विरोध करते, क्योंकि वहां पर जो सरकार है उसके पास में अभी बहुत पावर थी जम्मू कश्मीर की, अब वो पावर छूट रही थी तो विरोध तो होता। तो यहां पर इन्होंने क्या किया कि इसके साथ में कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने के साथ में जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट भी ले आए, जहां पर जम्मू कश्मीर के राज्य के स्टेटस को भी हटा दिया गया। जम्मू कश्मीर का रीजन केवल यही छोड़ा, बाकी का रीजन लद्दाख कर दिया और दोनों को यूनियन टेरिटरी घोषित कर दिया।
इस तरीके का डेवलपमेंट उस समय पर हुआ था। जब यह डेवलपमेंट हुआ, भारत का स्ट्रांग होल्ड हुआ, उस समय पर भी China ने article 370 के को जब इनइफेक्टिव किया तो उस समय पर भारत सरकार को क्रिटिसाइज किया था कि ये इलीगल है, ये इनवैलिड है। रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के सामने अब सवाल क्या था? रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के सामने सबसे पहला सवाल था कि क्या सच में कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली के हटने के बावजूद, उसको डिसॉल्व होने के बाद article 370 को हटाया जा सकता है? क्या ये सच में एक टेम्पररी प्रोविजन है या कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली के डिसॉल्व होने के बाद 1956 के बाद ये एक परमानेंट प्रोविजन हो चुका है? पहला सवाल। दूसरा सवाल था कि प्रेसिडेंट बिना स्टेट गवर्नमेंट की परमिशन के, बिना जम्मू कश्मीर से बात किए क्या article 370 को हटा सकता है? और तीसरे प्रकार के लोग थे कि हाँ हटा दो, कोई बात नहीं, पर जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा दे दो। तो ये तीन मेन सवाल उस समय पे सुप्रीम कोर्ट के पास में थे और सुप्रीम कोर्ट ने इन तीनों सवालों के जवाब दिए, कहा कि article 370 परमानेंट नहीं था, ये एक टेम्पररी प्रोविजन था। प्रेसिडेंट बिना स्टेट गवर्नमेंट की परमिशन के उसको कॉन्फिडेंस में लिए बगैर बिल्कुल से हटा सकते हैं article 370 को। तीसरी चीज कि जो स्टेट को जम्मू कश्मीर जो पहले स्टेट थी उसको यूनियन टेरिटरी का दर्जा इसलिए दिया गया था ताकि प्रोटेस्ट वगैरह ना हो, एक ट्रांजिशन फेज के लिए, पर भविष्य में जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा दे दिया जाए भारत सरकार के द्वारा, इस चीज की भी बात सुप्रीम कोर्ट ने की। मतलब ओवरऑल रूप से article 370 के हटाने को अपहेल्ड सुप्रीम कोर्ट ने किया। जब सुप्रीम कोर्ट ने यह किया तो फिर से China को दिक्कत हुई और China की जो फॉरेन मिनिस्ट्री की स्पोक्समैन है माओनिंग, वो कहती है कि verdict बीजिंग के स्टैंड को इंपैक्ट नहीं करेगी, western section of China India border always belong to China. यहां पर यह खास रूप से अक्साई चीन वगैरह की बात कर रही हैं। हालांकि article 370 के हटने से भारत के अगर जम्मू कश्मीर के अंदर होल्ड स्ट्रांग होगी तो उसकी वजह से China को बहुत बुरा असर पड़ता है। एक तो अक्साई चीन रीजन के लिए, दूसरा ये गिलगित बाल्टिस्तान रीजन जो कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसके लिए भी, क्योंकि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में से China का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का China पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जाता है। ऐसी कंडीशन में अगर भारत का स्ट्रांग होल्ड होगा जम्मू कश्मीर और लद्दाख वाले रीजन के अंदर, ऐसी कंडीशन में सीधी सी बात भारत के स्ट्रांग होल्ड होने से पाकिस्तान का होल्ड कमजोर होगा और China के इंटरेस्ट खराब होंगे, इसलिए China article 370 का विरोध करता आया है। I hope आप लोगों को ये सारी बातें जो है वो समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो ऐसा रिटर्न कमेंट करना। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोगों को यूपीएससी सीएससी की तैयारी करना है, India के टॉप एजुकेटर से पढ़ना है, तो Unacademy ने अपनी ऑफलाइन क्लासेस खोल दी हैं दिल्ली के करोलबाग के अंदर, प्रयागराज के सिविल लाइन के अंदर, मुखर्जी नगर के अंदर, ऑलरेडी ऑफलाइन क्लासेस चल रही हैं, अगर आप चाहो तो ऑफलाइन क्लासेस के अंदर पढ़ सकते हो, जहां पर India के टॉप एजुकेटर आपको पढ़ाएंगे। विवेक सिंह सर, जिनके नाम की किताब चलती है, सिद्धार्थ अरोड़ा सर, ये आपको पढ़ाने वाले, India के टॉप टीचर्स आपको पढ़ाने वाले हैं। अगर आप चाहते हो कि ऑफलाइन क्लासेस के अंदर आप Unacademy से पढ़ना चाहते हो तो आप हमारे सेंटर्स को विजिट कर सकते हो। वहां पर कह देना कि हम pathfinder चैनल देख के आए, शुभम सर को देख के आए। अगर आपको ऐसा है कि यार मैं नहीं जा सकता इतना दूर, मैं तो घर पे बैठा हूँ, मेरे को घर पे बैठे बता दो ना कि क्या क्या मिलेगा कोर्स में, कौन से टीचर पढ़ाएंगे, टेस्ट सीरीज होंगी कि नहीं होंगी, टेस्ट सीरीज होंगी तो कितनी होंगी, सही चीज़ जाना जरूरी है। दिन में कितनी क्लासेस होंगी, क्या प्राइजेस होंगी, कितना डिस्काउंट मिल सकता है, मेरे को फ़ोन पे पता लग जाए। तो नीचे मैंने एक काउंसलिंग फॉर्म दिया हुआ, उस काउंसलिंग फॉर्म को फिल आउट कर देना, हमारी टीम आपको रीच आउट कर देगी और जब हमारी टीम रीच आउट करेगी तो आपको हर एक चीज़ के लिए गाइड कर देगी। इसके अलावा एस आर सी टेन जो कोड है, ये S R C ten code अगर आप खुद ऑफलाइन जाते हो, वो आपको कुछ फीस बताते हैं, तो उनको कहना कि ये फीस नहीं भरूंगा मैं, मैं शुभेंद्र सर का स्टूडेंट हूँ, मेरे को तो S R C ten code लगाना है, जिसके बाद आपको चालीस प्रतिशत तक के डिस्काउंट जो है मिल जाएंगे। I hope आप लोगों को ये सारी बातें जो समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे एस आर सी टेन कमेंट करना। आज के लिए इतना ही दोस्तों, that's all from my side. जय हिंद, जय भारत।